नमस्कार, ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कच्ची कैरी का मुरब्बा। देखिए, आपने पके आम का मुरब्बा तो खाया ही है और वो मैंने आपके साथ शेयर भी कर चुकी हूँ, पर ये जो है ना, ये है कच्ची कैरी का मुरब्बा, वो भी मीठा मीठा, इतना मज़ेदार लगता है ना, मतलब आप इसे खा कर आपका मन ही नहीं भरेगा, ये इतना टेस्टी है। देखिए, इसके लिए ना आपको एक कच्ची कैरी चाहिए। वज़न में देखने जाएंगे ना तो ये 300 ग्राम जितनी है, ये बड़ी है कच्ची कैरी। आप देखिए, इसे मैंने अच्छे से पानी से वॉश करके साफ़ कपड़े से पोंछ लिया है। उसके बाद इसके ऊपर का छिलका है ना, वो हमें निकाल लेना है। अब मुरब्बा के लिए कच्ची कैरी के जो टुकड़े हैं ना, देखिए मैंने इस तरह से लंबे लंबे काटे हैं, देख सकते हैं। बस ऐसे ही हमें लंबे लंबे टुकड़े काटने हैं। तो सारी कच्ची को मैं कच्ची कैरी को इस तरह से काट लिया और इसके गुठली को आपको फेंक देना है। उसके बाद गैस को ऑन करके मैंने एक कढ़ाई रख दी है और इसमें मैंने डाला है पानी। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसके अंदर एक कप पानी डाला है और ये कच्ची कैरी के टुकड़े इसके अंदर डाल देंगे। अच्छे से इसे हम मिक्स कर लेंगे एक बार पानी के अंदर। उसके बाद इसे ढककर बिल्कुल लो फ्लेम कर लीजिए, बिल्कुल धीमी आंच पर इसे पाँच से छः मिनट के लिए पकाना है। जैसे पाँच से छः मिनट हो जाए ढक्कन को हटा ले और आप देखेंगे कच्ची कैरी अच्छे से पक गई है। मैं आपको दिखा देती हूँ आगे से भी। देखिए कुछ इस तरह से हो गई है। तो अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ चीनी। तो देखिए जितनी आपकी कच्ची कैरी है, जैसे कि 300 ग्राम मैंने कच्ची कैरी ली है तो 300 ग्राम ही आपको चीनी डालनी है। ज़रूरी नहीं आप जितनी कच्ची कैरी लेते हैं जितने ग्राम उतनी आपको चीनी डालनी है। अच्छे से इसे मिला लेना है। फिर से गैस की आंच को बिल्कुल धीमी कर लेना, बिल्कुल लो फ्लेम। और अब इसके अंदर हमें डालना है चार से पाँच केसर के धागे, एक टुकड़ा दालचीनी का, दो से तीन लौंग और दो छोटी वाली हरी इलायची। अब इसे आपको इसी तरह से खुला ही पकाना है सात से आठ मिनट के लिए। बीच बीच में इस तरह से मिलाते रहना, इसकी चाशनी बन जाए तब तक पकाना है। तो सात से आठ मिनट लगेंगे ही और बिल्कुल धीमी आंच पर ही पकाना है। चलिए देखते चेक कर लेते। देखिए चाशनी अच्छे से पक गई है, मैं मैंने आपको करीब से भी दिखा दिया है। तो बनकर तैयार है ये कच्चे आम का मुरब्बा, जो बहुत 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 ही टेस्टी लगता है रोटी पराठे ऐसे ही खाने में। तो एक बार इसे ट्राई करना और मुझे कमेंट्स बताना आपको रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हाँ, यहाँ तक आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.